Subscribe कीजिए Food Opiate channel को एंड हिट कर दीजिए बेल आइकन को ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें।
Audio Jungle.
Food opiate.
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुषमा, आप देख रहे हैं Food Opiate. तो चलिए शुरू करते हैं।
आज मैं आपसे mung dal की recipe शेयर करने जा रही हूँ। और अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। mung dal बनाने के लिए हमने मूंग लिया है हरी, इसे रात भर के लिए भिगो दिया था, इसे फूलने डाल दिया था। ये देखिए फूल चुकी है मूंग, ये बहुत अच्छी तरीके से फूल गई। इसमें हल्के अंकुर भी आ गए हैं। ये बहुत ही पौष्टिक होती है। इसे हमने कुकर में डाल दिया है। इस तरह से हमें धोकर कुकर में डाल देना है। इसके बाद इसमें हम हाफ स्पून हल्दी डालेंगे, थोड़ी रेड चिली पाउडर डालेंगे हाफ स्पून, हाफ स्पून नमक डालेंगे। इसके बाद में और डालूंगी मैं नमक, अभी थोड़ा डाली हूँ, थोड़ा पानी डाल देंगे इसमें। अभी इसको हम पाँच सीटी आने तक उबालेंगे। ये देखिए दाल पक चुकी है, मैं दिखा रही हूँ आपको कुकर खोल के। ये देखिए इस तरीके से हमें पकाना है मूंग को। ये बहुत ही अच्छी टेस्टी लगती है mung dal. इसके लिए हमने लिया है एक प्याज, तीन टमाटर हैं, हरी मिर्च, और ये लहसुन और ये अदरक है। इसको हम पीस लेंगे अदरक लहसुन को। तेल गर्म हो चुका है, इसमें हम डाल देंगे जीरा। अब इसमें डालेंगे हींग। हींग डालने से दाल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है mung dal का। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी कसूरी मेथी, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है कसूरी मेथी से। अब डाल देंगे इसमें प्याज। प्याज को हल्का ब्राउन होने तक ही भुनना है। हरी मिर्च डाल दिया है हमने, तीन से चार हरी मिर्च है। इस तरह से हमें चम्मच चलाना है। अब डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट। mung dal में अदरक लहसुन का पेस्ट डालना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मैं और इसमें रेड चिली पाउडर डालूंगी हाफ स्पून।
क्योंकि mung dal थोड़ी चटपटी ही अच्छी लगती है। हाफ स्पून मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है। ये हाफ स्पून गरम मसाला। इसके बाद हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, हल्की सी हल्दी डालना है थोड़ा कलर के लिए। और ये डाल दिए हमने टमाटर, तीन बड़े टमाटर काटा था। इसे हमें हल्का सॉफ्ट होने तक भुनना है। ये नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। मैंने पहले वैसे उसमें एक चम्मच नमक डाल चुकी हूँ, इसमें और मैंने हाफ स्पून डाला है। आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं नमक। ये देखिए टमाटर गल चुके हैं, हमें तेल छूटते तक ही भुनना है इसे। अब ये जो मूंग की दाल है इसको हम थोड़ा सा चम्मच से इस तरीके से घेंट लेंगे ताकि ये थोड़ी खड़ी मूंग है हल्की सी ये हो जाए। ये देखिए अब इसमें हम ये mung dal को डाल देंगे। हल्की हल्की मूंग दिखेगी, बहुत अच्छी लगती है चपती है तो। ये बहुत ही अच्छी रहती है mung dal, सेहत के लिए तो बहुत ही अच्छी रहती है, बहुत ही पौष्टिक होती है। अब इसमें हम थोड़ा और पानी ऐड करेंगे क्योंकि इसे हमें पाँच मिनट और पकाना है। थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। ये देखिए पक चुकी है दाल। इसमें हम धनिया पत्ती डाल देंगे। इस mung dal में बिल्कुल आपको ढाबे की तरह ही टेस्ट आएगा। ये देखिए हम इसमें क्रीम डाल देंगे। क्रीम डालने से बहुत ही अच्छा चिकनापन आता है। अब इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे।
उम्मीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।